Hello friends, so upsc exam by ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो आज हम मिडिवल हिस्ट्री का नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। सो Satish Chandra बुक का यहाँ पे cultural development in india. So यहाँ पे इसके दो पार्ट्स बनेंगे। सो चैप्टर थोड़ा लेंथी है। सो सो इस पार्ट में हम यहाँ पे ये टॉपिक्स कवर करने जा रहे हैं। सो पार्ट नंबर वन में। सो, चलिए सबसे पहले आर्किटेक्चर के बारे में देख लेते हैं। सो, यहाँ पे जैसे कि जो मुस्लिम्स यहाँ पे हमने अभी दिल्ली सल्तनत के बारे में देखा था। सो, उनके द्वारा यहाँ पे जो रूल किया गया था उन्होंने क्या करा था कि बहुत सारे जो मंदिर थे उन्हें यहाँ पे कन्वर्ट करना शुरू किया था। यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग बिल्डिंग्स थी यहाँ पे दूसरी उन्हें भी यहाँ पे जो मस्जिदें थी उनमें कन्वर्ट करना इनके द्वारा शुरू किया गया और बहुत सारे जो मंदिर थे उन्हें डिस्ट्रॉय करना भी इनके द्वारा किया गया था। और यहाँ पे डिस्ट्रॉय करने के बाद जो उनका मटेरियल था उनका यहाँ पे इस्तेमाल किया यहाँ पे दूसरी यहाँ पे मस्जिद बनवाने के लिए। अब इसके अगर हम एग्जाम्पल देखें, कुवैत उल इस्लाम, ये जो मस्जिद है यहाँ पे पहले मंदिर हुआ करता था यहाँ पे बहुत ही फेमस विष्णु का, सो उसे तड़वा के यहाँ पे ये मस्जिद बनवाई गई थी। सो कुतुब मीनार के नज़दीक ये दिल्ली में मस्जिद देखने को मिलेगी। सो यहाँ पे हम देख लेते हैं। सो डायग्राम में कुतुब उल इस्लाम ये ये जो मस्जिद है सो ये यहाँ पे मंदिर को तड़वा के बनाई गई थी। और यहाँ पे जो अजमेर में अढ़ाई दिन का झोंपड़ा देखने को मिलेगा। सो पहले वहाँ पे एक मठ हुआ करता था, एक विहार हुआ करता था, उसे तड़वा के यहाँ पे अढ़ाई दिन का झोंपड़ा ये बनवाया गया है। अब यहाँ पे ये जो आर्क जिसे मेहराब बोला जाता है हिंदी में, या जो डोम होता है, कुंबत होता है जो, सो ये तुर्किश या मुस्लिम की इन्वेंशन नहीं थी ये, ठीक है। तो पहले हम समझ लेते हैं कि आर्क और डोम होता क्या है। सो आर्क स्ट्रक्चर आपको ये इस प्रकार की देखने को मिलेगी। आर्क स्ट्रक्चर यहाँ पे जो देख सकते हैं, so this one this is called arch. So अलग अलग यहाँ पे इसकी डिजाइनिंग देखने को मिलेगी। और डोम यहाँ पे आपको ये जो गुंबद होता है, सो ये स्ट्रक्चर यहाँ पे ये जो गोल स्ट्रक्चर इस प्रकार के होते हैं ये डोम देखने को मिलेगा। क्लियर है? तो ये यहाँ पे तुर्किश या मुस्लिम इन्वेंशन नहीं थी। अब अरब्स के द्वारा यहाँ पे इस चीज को बोरो किया गया था रोम से, रोम के थ्रू यहाँ पे इन्होंने बोरो किया था बाइजेंटाइन अंपायर से। सो उनके द्वारा इस चीज को डेवलप किया गया था और बाद में इन्होंने अपना इस चीज को बना लिया था। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट इनके द्वारा यहाँ पे किए गए कि यहाँ पे कि यहाँ पे जो स्क्वायर बिल्डिंग जो होती है यहाँ पे, जैसे इस प्रकार की स्क्वायर जो बिल्डिंग है इसके ऊपर यहाँ पे डोम का यहाँ पे बनाना, ठीक है। तो इस प्रकार के बहुत सारे एक्सपेरिमेंट इनके द्वारा किए गए और यहाँ पे जो डोम है इसको और ज्यादा यहाँ पे ऊंचा इनके द्वारा किया गया था। अब यहाँ पे ये जो आर्क और जो डोम है, अब यहाँ पे इन्हें पहले क्या होता था कि बीच में यहाँ पे बहुत सारे पिलर्स लगाने पड़ते थे यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे इनके द्वारा इस प्रकार की यहाँ पे नई नई टेक्निक्स यहाँ पे इंट्रोड्यूस की जाने लगी कि यहाँ पे जो पिलर्स है इन्हें हटा दिया गया और यहाँ पे ये जो बहुत बड़ा एक होल यहाँ पे क्लियर व्यू यहाँ पे दिखने लग गया था इसका, क्लियर है। तो इनके द्वारा यहाँ पे जो अंदर पिलर बनाए जाते हैं सो उस चीज को यहाँ पे हटाया गया। तो धीरे धीरे इस प्रकार की यहाँ पे ये नई नई टेक्निक्स यहाँ पे लेके आए थे। सो, यहाँ पे जो आर्क और जो डोम है, अब ये इंडियंस के लिए भी इस चीज को जानते थे, लेकिन वो इतना ज्यादा इसका इस्तेमाल नहीं करते थे, इतने बड़े स्केल के ऊपर इसका इस्तेमाल इनके द्वारा नहीं किया जाता था, क्लियर है। सो नेक्स्ट मूव करते हैं। सो, यहाँ पे अगर डेकोरेशन की बात की जाए <coughs> सॉरी, सो डेकोरेशन में यहाँ पे जो तुर्क्स हैं, अब वो ह्यूमन या एनिमल फिगर का इस्तेमाल नहीं करते। आप जितनी भी यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मस्जिद में, तो इन चीज़ों का इस्तेमाल वो नहीं करते। हिंदुओं में यहाँ पे देखने को मिलेंगी चीज़ें, लेकिन यहाँ पे ये जैसे कि तुर्क्स के द्वारा बहुत सारी जो बिल्डिंग्स बनवाई गई थी यहाँ पे, इनमें इनका इस्तेमाल नहीं किया। ये मेनली जो ज्योमेट्रिकल शेप्स होगी या फ्लावर डिज़ाइन हो गए या यहाँ पे जो वर्सेस हैं कुरान से रिलेटेड, इन चीज़ों को यहाँ पे वो इंस्क्राइब करते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे यहाँ पे डायग्राम में भी देखोगे सो अलग अलग प्रकार के इनके द्वारा यहाँ पे फ्लावर डिज़ाइन हो गया, ज्योमेट्रिकल शेप हो गया या वर्सेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे कुरान से रिलेटेड। तो ये चीज़ें यहाँ पे इनके द्वारा मस्जिदों में बनवाई जाती है। और इसके अलावा भी यहाँ पे जो ये जो डेकोरेटिव डिवाइसेस है, ये पूरा जो कॉम्बिनेशन है, इस चीज़ को यहाँ पे क्या बोला जाता है, सो, इसे अरबसक बोला जाता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ये चीज़ें प्रीलिम्स में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। सो अरब आर्किटेक्चर क्लियर है। तो यहाँ पे अब जैसे हिंदूज के द्वारा जब बनाया जाता है तो यहाँ पे जब हिंदूज जैसे यहाँ पे जो कारीगर पहले इनके द्वारा ये मस्जिदें बनवाई गई थी, सो यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे अपना हिंदू लुक भी यहाँ पे देना शुरू किया। यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे हिंदू मोटिव्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे, बेल शेप हो गया, स्वास्तिक यहाँ पे जो चिन्ह हो गया, लोटस हो गया, सो ये सब कुछ भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो ऑब्वियस अगर लेट्स सपोज कि यहाँ पे कोई भी एक बिल्डिंग बनवाई जाती है, अब ये, ये जो बिल्डिंग बनवाई जा रही है ये यूरोप से यहाँ पे जो आर्किटेक्चर है उनका यहाँ पे इस्तेमाल किया जा रहा है, उनके द्वारा बनाई जा रही है। अब जो वो इंडियन लुक देंगे यहाँ पे इस स्ट्रक्चर को, उसमें यूरोपियन स्टाइल भी कुछ ना कुछ वो मिक्सअप करेंगे, क्लियर है। तो इस प्रकार की भी यहाँ पे फिनिशिंग देखने को मिलेगी। सो तुर्क्स के द्वारा यहाँ पे बहुत सारे कलर भी इनकी बिल्डिंग्स में यहाँ पे ऐड किए जाते थे, जैसे कि रेड सैंड स्टोन का इस्तेमाल करना हो गया या येलो सैंड स्टोन का इस्तेमाल करना हो गया, मार्बल्स यहाँ पे डेकोरेशन के लिए इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। सो शानदार बिल्डिंग की अगर हम बात करें जो तुर्क्स के द्वारा बनाई गई थी, कुतुब मीनार यहाँ पे, ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छी यहाँ पे एग्जाम्पल हो जाएगी। सो ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा यहाँ पे इसे बनवाया गया था।
जैसे कि मैंने स्लेव डायनेस्टी में भी इसका यहाँ पे जिक्र किया था कि यहाँ पे इन्होंने शुरू किया था, लेकिन यहाँ पे इनकी मृत्यु हो जाती है, सो जिसकी वजह से इस चीज़ को कंटिन्यू नहीं कर पाते और यहाँ पे इसे इल्तुतमिश के द्वारा इस चीज़ को कंप्लीट करवाया जाता है। फर्स्ट बिल्डिंग यहाँ पे ऐबक के द्वारा बनवाई गई थी, बाद में यहाँ पे इसे कंप्लीट किया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। सो, यहाँ पे एग्जाम्स में इस प्रकार के भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि यहाँ पे जैसे कुतुब मीनार जो स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाई गई है, कौन कौन से स्टोन्स का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया। तो यहाँ पे रेड सैंड स्टोन्स, वाइट हो गया, मार्बल, ठीक है, यहाँ पे पैनल्स में इसका इस्तेमाल हो गया, या जो टॉप <coughs> स्टेजेस यहाँ पे देखने को मिलेंगी, सो वहाँ पे इनका इस्तेमाल किया गया। सो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि जो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, यहाँ पे बहुत ही फेमस दिल्ली में ये संत हुआ करते थे कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में, जो स्लेव डायनेस्टी है। सो यहाँ पे जो कुतुब मीनार बनवाया गया था वो इन्हें डेडिकेट नहीं किया गया था, ठीक है। या वैसे तो मैंने स्लेव डायनेस्टी में भी आपको यही बताया था कि यहाँ पे जो कुतुब कुतुब मीनार है यहाँ पे ये इन्हें डेडिकेट किया गया है, लेकिन बहुत सारी बुक्स में यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। उन्होंने लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो कुतुब मीनार है वो इनकी याद में बनवाया गया था। एक्चुअल में ये गलत है। अभी जैसे कि मैंने इस बुक में सतीश चंद्रा की बुक में जब मैंने देखा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, उसके बाद फिर मैंने काफ़ी ज़्यादा सर्च किए यहाँ पे, जैसे बीए की बुक्स यहाँ पे तीन चार ऑथर्स की यहाँ पे पड़ी हुई है मेरे पास, उसके बाद नेट में सर्च किया अलग अलग जगहों पे, तो ज़्यादातर यहाँ पे यही बात लिखी हुई है कि यहाँ पे जो कुतुब मीनार है यहाँ पे ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने याद में या अपने नाम से बनवाया था, ठीक है। तो यहाँ पे ये कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को समर्पित नहीं है, इस बात का आप लोगों ने याद रखना है। तो इनके द्वारा यहाँ पे ये जो कुवाद इस्लाम मॉस्क, यहाँ पे ये जो मस्जिद है ये बनवाई गई थी यहाँ पे इनके नाम पे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ये आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। वैसे मैंने नोट्स में भी चेंज कर दिए, जो स्लेव डायनेस्टी की मैंने यहाँ पे वीडियो बनाई थी, अगर आप नोट्स परचेज करोगे इन फ्यूचर ये सभी, तो आपको वहाँ पे भी स्लेव डायनेस्टी में भी ये बात सही लिखी हुई मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे कुवैतुल इस्लाम मॉस्क जैसे कि अभी मैंने लास्ट में दिखाया था, सो ये दिस वन क्लियर है। सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं अभी। सो, उसके बाद यहाँ पे अलाउद्दीन के द्वारा यहाँ पे कैपिटल जो बनवाई गई थी सीरी में, ठीक है, यहाँ पे कुछ किलोमीटर आगे देखने को मिलेगी कुतुब मीनार से। सो, उनके द्वारा यहाँ पे एक कुतुब मीनार का जो एंट्रेंस गेट है यहाँ पे ये भी बनवाया गया था, जिसे अलाई दरवाजा यहाँ पे बोला जाता है। सो, ये कुतुब मीनार के आगे ये जो बिल्डिंग देखने को मिलेगी, दिस इज कॉल्ड अलाई दरवाजा, ठीक है। तो ये बनवाया गया था। उसके बाद गयासुद्दीन मोहम्मद तुगलक, इनके द्वारा यहाँ पे एक बहुत बड़ा यहाँ पे पैलेस, यहाँ पे फोर्ट बनवाया गया था तुगलकाबाद।
तो उसके बाद यहाँ पे जो स्ट्राइकिंग फीचर यहाँ पे तुगलक आर्किटेक्चर के देखने को मिलेंगे, स्लोपिंग वॉल्स इनके द्वारा बहुत ज़्यादा बनाई जाती थी। स्लोपिंग वॉल्स आपको इस प्रकार की जो देखने को मिलेगी, ठीक है। अब जैसे जो डैम्स होते हैं, डैम्स में इस प्रकार के वॉल्स देखने को मिलेगी। यहाँ पे मेनली ये मजबूती यहाँ पे उस चीज़ को देने के लिए होती है, ठीक है। तो <coughs> ये जो स्लोपिंग वॉल्स है इसे बैटर के नाम से भी जाना जाता है। सो ये मजबूती यहाँ पे स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, सॉलिड यहाँ पे बिल्डिंग को, ठीक है, ज़्यादा मजबूती प्रोवाइड करती है। सो तुगलक से यहाँ पे इनके द्वारा जो कॉस्टली रेड सैंडस्टोन्स है इनका इस्तेमाल इतना ज़्यादा नहीं किया जाता था। सो ये जो सस्ते यहाँ पे जो पत्थर होते थे या जो आसानी से मिल जाते थे पत्थर, उनका इस्तेमाल ये किया करते थे। जैसे ग्रे स्टोन हो गए यहाँ पे आसानी से मिल जाते हैं और इन्हें तराशना भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। सो इसलिए अब ये नहीं चाहते थे कि इतनी दूर दूर से यहाँ पे पत्थर मंगाए जाएं, ये बिल्डिंग बनाए, वो बिल्डिंग बनाए, ठीक है। तो ये इतना ज़्यादा यहाँ पे फोकस नहीं करते थे। सो, इस चैनल के ऊपर आप सभी को यहाँ पे ये सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा। सो, देख लेना चैनल के ऊपर जाके अलग अलग playlist आपको मिल जाएंगी। सो नेक्स्ट यहाँ पे topic religious ideas and beliefs के बारे में देख लेते हैं यहाँ पे। सो, यहाँ पे टॉपिक स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स के यहाँ पे मैसेज आ रहे थे कि यहाँ पे वीडियो को डेली अपलोड किया जाए, जल्द से जल्द अपलोड किया जाए। देखो यहाँ पे वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, कम से कम यहाँ पे मान के चलो कि पंद्रह सोलह घंटे यहाँ पे मेरे लग जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे नोट्स बनाने, यहाँ पे उसके बाद मीनिंग यहाँ पे लिखने, अलग अलग इमेजेस यहाँ पे इंट्रोड्यूस करना, वीडियो बनाना, अपलोड करना, ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने एक चीज़ और नोटिस की है, यहाँ पे जो Ancient History मैंने कंप्लीट की है तीन चार महीने पहले यहाँ पे हो चुके हैं यहाँ से, और उसके यहाँ पे व्यूज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम है। उसके यहाँ पे कुछ वीडियोज़ के हंड्रेड व्यूज़ हैं, कुछ के यहाँ पे वन फिफ्टी व्यूज़ हैं, क्लियर है। सो इतनी ज़्यादा यहाँ पे मेहनत की जा रही है, उसके बाद मुझे लगता है कि यहाँ पे क्यों वीडियो यहाँ पे बना रहा हूँ, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। सो मैं सोच रहा हूँ कि उनके लिए यहाँ पे कंप्लीट यूपीएससी की कोचिंग यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड की जाए। अगर आप यहाँ पे वीडियो को देखते हैं, अगर आपको अच्छी लगती है शेयर कर देना, सो उनकी भी मदद हो सके। घर बैठे यहाँ पे कंप्लीट यूपीएससी मेंस की आपको यहाँ पे नोट्स के साथ यहाँ पे कोचिंग दी जा रही है, क्लियर है। सो उनकी भी मदद हो सके। सो इतना ज़्यादा यहाँ पे टाइम मेरे द्वारा वेस्ट किया जाता है कि नोट्स बनाने में यहाँ पे, ठीक है, वीडियो बनाने में, सो ये भी वेस्ट ना हो। अदरवाइज यहाँ पे चलो देखते हैं फिर क्या होगा। सो नेक्स्ट यहाँ पे टॉपिक <coughs> करते हैं यहाँ पे Religious Ideas and Beliefs के बारे में। सो, इस्लाम यहाँ पे जो इस्टेब्लिश हुआ था सिंध में, ये एट्थ सेंचुरी में हुआ था, पंजाब में ये टेंथ सेंचुरी में देखने को मिलेगा। अरब ट्रैवलर्स जो केरला में सेटल हुए थे ये एट्थ और टेंथ सेंचुरी के बीच में हुए थे। सो, अल बरूनी के द्वारा जो किताब लिखी गई है किताबुल हिंद, और जो अदर राइटिंग्स यहाँ पे देखने को मिलेगी, यहाँ पे जो बहुत सारे लोगों को जो वेस्ट एशिया में रहते हैं उन्हें पहले से ही जो हिंदू आइडियाज़ यहाँ पे जो इनके बिलीव्स हैं क्या क्या, ठीक है, यहाँ पे इनकी संस्कृति के बारे में सब कुछ पता चल चुका था जो इनकी बुक्स के जरिए।
तो यहाँ पे जो बुद्धिज़्म और वेदांतिक जो आइडियाज़ है यहाँ पे, इनका जो इन्फ्लुएंस था इस्लामिक थिंकिंग के ऊपर, इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा और यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिबेट स्कॉलर्स के बीच में देखने को मिलती थी। सो ग्रीक्स और इंडियन जो आइडियाज़ है यहाँ पे अलग अलग प्रपोर्शन में यहाँ पे, सो, इनके द्वारा भी कंट्रीब्यूशन दिया गया यहाँ पे इस्लामिक फिलोसॉफी को यहाँ पे डेवलप करने के लिए, जो इनका यहाँ पे स्टार्टिंग फेज था उसमें। सो नेक्स्ट यहाँ पे Sufi Movement के बारे में देख लेते हैं। सो, यहाँ पे जब राइज यहाँ पे तुर्क का राइज होता है यहाँ पे अब्बासी खलीफा के पतन के बाद, उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट चेंजेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे आइडियाज़ और बिलीव्स के यहाँ पे क्षेत्र में। सो, यहाँ पे जो सो आइडियाज़ के क्षेत्र में यहाँ पे जो मुताजिल या जो रैशनलिस्ट फिलोसॉफी होती है, इसकी यहाँ पे जो डोमिनेशन ख़त्म होती हुई दिखेगी और इसी के साथ में यहाँ पे जो ऑर्थोडॉक्स स्कूल है यहाँ पे जो कुरान के बेसिस के ऊपर या हदीस के बेसिस के ऊपर हो गया या जो सूफी रहस्यवादी, ठीक है, सो इनके बेसिस के ऊपर इनका उदय देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये जो परंपरावादी, यहाँ पे ये जो ट्रेडिशनलिस्ट यहाँ पे वर्क देखने को मिलेगा, मेनली फोर स्कूल्स यहाँ पे इस्लामिक लॉ के देखने को मिलेंगे। इनमें से यहाँ पे जो हनफी स्कूल है यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा मोस्ट लिबरल यहाँ पे माना जाता है और यहाँ पे जो ईस्टर्न यहाँ पे तुर्क्स हैं उनके द्वारा इस चीज़ को अडॉप्ट करा गया और यही बाद में भारत में भी आया। और यहाँ पे जो ये मिस्ट्रिक, यहाँ पे जो रहस्यवादी, यहाँ पे इन्हें सूफीज यहाँ पे सो सूफीज यहाँ पे इन्हें बोला गया यहाँ पे, और यहाँ पे ये इस्लाम में राइज हुए अर्ली स्टेज में। सो, यहाँ पे जो अर्ली सूफीज यहाँ पे कुछ देखने को मिलेंगे, इनमें से जो फेमस है यहाँ पे जैसे कि वुमेन यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जैसे राबिया एट्थ सेंचुरी में देखने को मिलेंगी, उसके बाद मंसूर बिन हलाज यहाँ पे टेंथ सेंचुरी में देखने को मिलेंगे। इन्होंने मेनली यहाँ पे बहुत ज़्यादा जोर दिया है यहाँ पे कि जो लव के ऊपर यहाँ पे कि गॉड और इंडिविजुअल जो सोल है उनके बीच में किस प्रकार का यहाँ पे रिलेशन होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, तो इस चीज़ के ऊपर यहाँ पे इनके द्वारा जोर दिया गया था। और यहाँ पे ये जो इनका यहाँ पे पैंथियस्टिक यहाँ पे अप्रोच था, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिला, जो ऑर्थोडॉक्स यहाँ पे एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे, मतलब कि जो बहुत ही कट्टर होते हैं यहाँ पे, सो उनके बीच में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट इनका देखने को मिला था। सो, यहाँ पे अल गजाली यहाँ पे तो इनकी जो मृत्यु हुई थी इलेवन ट्वेल्व में हुई थी यहाँ पे एडी में। सो, इनके द्वारा भी ये जो इस्लामिक ऑर्थोडॉक्स यहाँ पे इनके साथ भी यहाँ पे ये जो रहस्यवाद यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ पे शॉर्ट आउट करने की कोशिश की थी। सो, इनके द्वारा यहाँ पे जो बातें बोली गई थी कि यहाँ पे ये जो मिस्टिक यानी कि जो बहुत ही रहस्यवादी यहाँ पे जो बातें होती है जो इनके द्वारा यहाँ पे इस चीज़ को फॉलो किया जाता था, ये सब कुछ यहाँ पे कुरान में देखने को मिलेंगी। सो ये बातें यहाँ पे बोली गई थी। इसी समय में यहाँ पे जो सूफी है यहाँ पे ये बारह ऑर्डर्स में या सिलसिले में यहाँ पे ये डिवाइड हो चुके थे, यहाँ पे ऑर्गेनाइज हो चुके थे। ये जो सिलसिला है यहाँ पे, ये जो मेनली यानी कि इसे लीड किया जाता है फेमस जो मिस्टिक यहाँ पे होते हैं, सो वो खानका में रहते हैं यहाँ पे अपने शिष्यों के साथ, ठीक है, वहाँ पे रहते हैं ये। सो यहाँ पे जो लिंक होता है यहाँ पे एक टीचर या जिसे गुरु या पीर यहाँ पे जिसे बोला जाता है, और यहाँ पे जो इनके शिष्य होते हैं जिन्हें मुरीद बोला जाता है, सो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे होता है ये सूफी सिस्टम का यहाँ पे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी। यहाँ पे जितने भी पीर होते हैं आगे वो नॉमिनेट करती हैं अपने जो उत्तराधिकारी होते हैं जिन्हें वली बोला जाता है यहाँ पे, ठीक है, कि उनके यहाँ पे जो कार्य होते हैं उन्हें आगे बढ़ाना, तो ये सब चीज़ें सूफी संत और बहुत सारे जो मॉडर्न थिंकर्स हैं यहाँ पे उनके द्वारा ये जो सूफी आइडियाज़ हैं ये सब कुछ यहाँ पे बताया गया कि ये सब कुछ कुरान में यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये जो रहस्यमयी बातें हैं यहाँ पे, तो ये सभी चीज़ें इनके द्वारा बोली गई थी। सूफी ऑर्डर यहाँ पे जो ब्रॉडली डिवाइड किया गया है यहाँ पे दो ऑर्डर्स में देखने को मिलेगा। सो, एक तो यहाँ पे बा शरा देखने को मिलेगा, मतलब कि जो इस्लामिक जो लॉ होते हैं उसे फॉलो करते हैं, और दूसरे बेशरा मतलब कि जो इस चीज़ को फॉलो नहीं करते हैं। सो, यहाँ पे ये दोनों टाइप्स भारत में बहुत ज़्यादा प्रचलित हुई थी। और यहाँ पे ये जो बाद वाली यहाँ पे बेशरा, तो यहाँ पे ये जो इसको यहाँ पे फॉलो करते थे उन्हें वॉन्डरिंग संत यहाँ पे जो घुमक्कड़ घूमते रहते हैं, ठीक है, वो यहाँ पे बोलते हैं इन्हें। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। सो नेक्स्ट यहाँ पे Chishti Silsilahs के बारे में देख लेते हैं। सो चेदीज यहाँ पे इस्टेब्लिश हुए थे ये इंडिया में। सो यहाँ पे जो ख्वाजा मुनीदून <coughs> सॉरी मीनुद्दीन यहाँ पे चेदीज यहाँ पे जो भारत में आए थे अराउंड 1192 में, क्लियर है। सो ख्वाजा मुइनुद्दीन, तो यहाँ पे उनके जो शिष्य थे उनमें से शेख मुइनुद्दीन जिनकी मृत्यु 1235 एडी में हुई थी। सो यहाँ पे जो बख्तियार काकी हो गया, आगे जो इनके भी यहाँ पे जो शिष्य थे वो फरीदुद्दीन गंज ए शकर, ठीक है, तो यहाँ पे ये इनके आगे डिसाइपल थे यहाँ पे। सो, फरीदुद्दीन यहाँ पे जो इनकी एक्टिविटीज़ थी वो हांसी और अजोधन तक ही यहाँ पे सीमित थी, मतलब कि यहाँ पे जो आज का हरियाणा और पंजाब देखने को मिलेगा, पहले यहाँ पे इनके नाम हांसी और अजोधन हुआ करते थे। सो, इनका जो दृष्टिकोण था यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड था और बहुत ज़्यादा ही क्या काइंड टाइप का था यहाँ पे। सो, इनकी जो वर्सेस हैं बाद में उसे यहाँ पे आदि ग्रंथ साहिब में भी इंट्रोड्यूस किया गया था। सो मोस्ट फेमस यहाँ पे जो Chishti संत यहाँ पे देखने को मिलेंगे वो हैं निजामुद्दीन औलिया और नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली, तो ये देखने को मिलेंगे यहाँ पे। ये जो अर्ली सूफीज यहाँ पे ये क्या करते थे, जो निम्न वर्ग के जो लोग होते थे यहाँ पे उनके साथ भी यहाँ पे फ्रीली यहाँ पे वो मिला जुला करते थे। यहाँ पे बेशक वो हिंदू हो, किसी भी धर्म से वो संबंधित हो, सो यहाँ पे ये अपना जो जीवन है वो बिल्कुल ही सिंपल यहाँ पे सादा जीवन व्यतीत किया जाता था इनका, इनके द्वारा। और यहाँ पे जो लोगों से बातचीत की जाती थी वो भी जो लोकल लैंग्वेज थी यहाँ पे, जैसे हिंदवी या हिंदी लैंग्वेज जो थी उसमें ये बातचीत किया करते थे। सो यहाँ पे जो सूफी संत यहाँ पे हुआ करते थे ये बहुत ज़्यादा प्रचलित यहाँ पे पॉपुलर हुए थे। सो यहाँ पे क्योंकि इन्होंने म्यूजिकल रिसाइटेशन यहाँ पे अडॉप्ट करा था, मतलब कि ये जो अपने यहाँ पे जो हिम्स वगैरह जो गाते थे उन्हें यहाँ पे एक म्यूजिकल यहाँ पे वे में यहाँ पे गाया करते थे, जिसे साम या सामा के नाम से जाना जाता है यहाँ पे, कि किस प्रकार से यहाँ पे ईश्वर या अल्लाह के नज़दीक यहाँ पे आया जा सकता है। सो नजीमुद्दीन औलिया यहाँ पे इनके द्वारा यौगिक ब्रीथिंग एक्सरसाइज यहाँ पे इस चीज़ को भी एडोप्ट करा गया था कि यहाँ पे जो योगीज हैं यहाँ पे बाद में जो और इनके इन्हें यहाँ पे सिद्ध या परफेक्ट के नाम से जाना जाता है नजीम निजामुद्दीन औलिया को, ठीक है। तो यहाँ पे ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछ लेते हैं प्रीलिम्स एग्जाम्स में। सो, यहाँ पे इनकी मृत्यु के बाद नसीरुद्दीन चिराग दिल्ली की मृत्यु के बाद यहाँ पे middle of the fourteen century में देखने को मिली। इसके बाद यहाँ पे जो चिश्तीज यहाँ पे वो इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं हो पाए यहाँ पे, क्योंकि जो इन्हें लीड करने वाला था वो आगे इतने ज़्यादा यहाँ पे फेमस नहीं <coughs> हुए जितने कि ये थे। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे Suharwardi Silsilahs देखने को मिलेंगे। सो, Suharwardi यहाँ पे जो सिलसिला यहाँ पे भारत में एंटर होते हैं यहाँ पे सेम टाइम में जब चिश्तीज यहाँ पे एंटर होते हैं। सो, इनकी जो एक्टिविटीज़ वो यहाँ पे मेनली पंजाब और मुल्तान तक ही सीमित है यहाँ पे। सो मोस्ट वेल नाउन संत यहाँ पे जो देखने को मिलेंगे शेख शिहाबुद्दीन Suharwardi देखने को मिलेंगे और हमीद उद्दीन नगौरी देखने को मिलेंगे। सो Suharwardi संत यहाँ पे ये बिलीव नहीं करते थे यहाँ पे गरीबी में रहने के लिए, जैसे कि यहाँ पे Chishti यहाँ पे रहा करते थे, सिंपल सादा जीवन वो व्यतीत करते थे, ये इस चीज़ में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते थे। सो इनके द्वारा यहाँ पे जो स्टेट की सर्विस उस चीज़ को यहाँ पे स्वीकार किया गया। यहाँ पे कुछ तो इम्पोर्टेंट जो बड़े बड़े पोस्ट यहाँ पे होते हैं डिपार्टमेंट में, वहाँ तक भी यहाँ पे इनके द्वारा अपनाया गया था। सो जो Chishti थे यहाँ पे दूसरी तरफ इनके द्वारा ये दूर ही रहा करते थे स्टेट पॉलिटिक्स से, या जो कंपनी जो रूलर्स की कंपनी होती थी या जो नोबल्स यहाँ पे उच्च वर्ग के जो लोग होते थे इनसे वो दूर रहा करते थे। सो नेक्स्ट यहाँ पे Bhakti Movement के बारे में देख लेते हैं। सो Bhakti Movement यहाँ पे ये हम थोड़ा सा डिटेल में बाद में भी देखेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए। अभी यहाँ पे जितना Satish Chandra की बुक में यहाँ पे दिया गया है हम वो यहाँ पे सिर्फ देख रहे हैं, लेकिन जब यहाँ पे मिडीवल हिस्ट्री खत्म हो जाएगी इसके बाद यहाँ पे इसका जो एक अलग से लास्ट में यहाँ पे प्लेलिस्ट में देख लेना, अलग से पार्ट यहाँ पे बनेगा, उसमें जो बीए की बुक्स है यहाँ पे सभी को कंबाइन करके मैं अलग से यहाँ पे टॉप चैप्टर बनाऊंगा, उसमें डिटेल में चलेंगे हम। क्लियर है? सो अभी यहाँ पे जस्ट देख लेते हैं जितना भी बुक में दिया हुआ है। सो, यहाँ पे जो भक्ति के जो बीज यहाँ पे जो देखे जाते हैं वो वेदास में, वेद में भी यहाँ पे वेदास जो टाइम पीरियड था उसमें भी देखे जाते हैं, लेकिन मेनली उसमें इतना ज़्यादा इसके ऊपर जोर नहीं दिया गया था अर्ली पीरियड में। जैसे कि आप सभी को पता है, हमने एंशिएंट हिस्ट्री में भी देखा कि यहाँ पे जो शूद्र से उन्हें यहाँ पे इस चीज़ का यहाँ पे ज्ञान नहीं दिया जाता था, यहाँ पे उन्हें पढ़ने की अनुमति नहीं हुआ करती थी। इवन की जो वुमेन्स हुआ करते थे उन्हें भी यहाँ पे पढ़ने से यहाँ पे वंचित रखा जाता था, ठीक है। तो ये सभी बातें यहाँ पे सो अर्ली सेंचुरीज में जो क्रिश्चियन एरा में यहाँ पे महायान जो बुद्धिज़्म यहाँ पे आया, तो इसके अंडर जब बुद्धा की यहाँ पे पूजा की जाने लगी, मूर्ति पूजा इनके द्वारा जब की जाने लगी, उसके बाद इसी समय में यहाँ पे जो विष्णु की पूजा भी इसी के आसपास यहाँ पे शुरू हो चुकी थी, यहाँ पे ये भी बहुत ज़्यादा देखने को मिली थी। सो, इसी दौरान यहाँ पे जो होली बुक्स यहाँ पे देखने को मिलेगी, जैसे रामायण होगा, महाभारत हो गया, ये भी गुप्ता टाइम के दौरान यहाँ पे फिर से यहाँ पे लिखी गई थी। और यहाँ पे भक्ति को स्वीकार किया गया था यहाँ पे कि यहाँ पे ज्ञान और कर्म के जरिए यहाँ पे कोई भी मुक्ति को पा सकता है, कि अगर तो वो इन चीज़ों को पढ़ता है, यहाँ पे सच्चे ज्ञान की प्राप्ति होती है, अच्छे कर्म करते हैं तो वो मुक्ति यहाँ पे पा सकते हैं। सो यहाँ पे जो भक्ति यहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर होती है यहाँ पे, ये मेनली साउथ इंडिया में ये सेवन्थ और ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में देखने को मिलेगी। और यहाँ पे जो शैव नयनार्स हो गए या वैष्णव अलवार्स, ठीक है, जिन्हें बोला जाता है, सो याद किस प्रकार से रख सकते हैं ये भी मैंने बताया था। जैसे कि नयनार्स यानी कि जो शिव के उपासक होते हैं, सो नयन से यहाँ पे याद रख सकते हैं, जैसे कि लॉर्ड शिव की यहाँ पे तीसरी आंख देखने को मिलती है, ठीक है। सो नयन, नयन से नयन, ठीक है, उससे आप यहाँ पे याद रख सकते हैं। अलवर्स यहाँ पे विष्णु के जो भक्त होते हैं, सो इनके द्वारा यहाँ पे जो तपस्या हो गया यहाँ पे इस जो मेनली यहाँ पे बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता था जैन्स में, बुद्धिस्ट में यहाँ पे, तो इस चीज़ का यहाँ पे यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ पे स्वीकार नहीं किया गया। मेनली यहाँ पे इनके द्वारा यहाँ पे पर्सनल जो डिवोशन है यहाँ पे भक्ति या गॉड के प्रति, अगर तो वो यहाँ पे करते हैं, इस चीज़ के ऊपर इनके द्वारा जोर दिया जाता था तो वो मुक्ति को हासिल कर सकते हैं। तो ये इनके द्वारा यहाँ पे फोकस दिया जाता था, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा प्रचलित हुई थी। तो उसके साथ में यहाँ पे जो कास्ट सिस्टम की यहाँ पे कठोरता को देखते हुए इस चीज़ का भी अनादर इनके द्वारा किया गया था। और यहाँ पे जो मैसेज दिए गए थे इनके द्वारा लव के और पर्सनल जो भक्ति के यहाँ पे गॉड के प्रति होनी चाहिए, वो भी इनके द्वारा लोकल लैंग्वेज में ये सारी यहाँ पे जो उपदेश हैं ये दिए जाते थे, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था। अब यहाँ पे जो भक्ति के आइडियाज़ है यहाँ पे ये नॉर्थ से यहाँ पे जो नॉर्थ की तरफ यहाँ पे लाए गए थे, साउथ में मेनली पहले प्रचलित हुआ करते थे। सो वहाँ के जो स्कॉलर संत, ठीक है, इनके द्वारा ये फैलाए गए थे, यहाँ पे स्प्रेड किए गए थे। सो महाराष्ट्र यहाँ पे संत जो देखने को मिलेंगे नामदेव, तो इनके द्वारा यहाँ पे first part of the fourteen century यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लोरिश हुए थे। यहाँ पे ये एक टेलर यहाँ पे दर्जी हुआ करते थे यहाँ पे, लेकिन पहले ये एक डाकू हुआ करते थे संत बनने से पहले। तो इनके द्वारा यहाँ पे जो पोइट्री यहाँ पे लिखी गई थी सो मराठी में लिखी गई थी, और यहाँ पे इनके द्वारा दूर दूर तक यहाँ पे ट्रैवल किया जाता था और यहाँ पे बहुत सारी डिस्कशन यहाँ पे की जाती थी सूफी संत के साथ यहाँ पे दिल्ली में। अब यहाँ पे रामानंद, सो फोर्टीन सेंचुरी का यहाँ पे जो सेकंड हाफ टाइम पीरियड देखने को मिलेगा यहाँ पे, और फर्स्ट क्वार्टर यहाँ पे फिफ्टीन सेंचुरी का देखने को मिलेगा। सो ये टाइम पीरियड यहाँ पे मेनली रामानंद जो देखने को मिलेंगे यहाँ पे। सो ये फॉलोअर होते हैं रामानुज के। तो यहाँ पे इनका जो जन्म प्रयाग में होता है, इलाहाबाद में जो वहाँ पे रहते थे, और यहाँ बनारस में भी रहते थे ये। सो, इनके द्वारा यहाँ पे मेनली जो जोर दिया गया वो राम की यहाँ पे भक्ति को यहाँ पे जोर दिया गया mainly in place of Vishnu. तो यहाँ पे जो इनके डिसाइपल, जो इनके शिष्य हुआ करते थे वो सभी कास्ट से बिलोंग करते थे, मतलब कि किसी में ये कोई भेदभाव नहीं किया करते थे, लो कास्ट में ये भी इंक्लूड हुआ करते थे। जैसे इनके बहुत सारे शिष्य जो फेमस, जैसे कि रविदास हो गए, ये बाई कास्ट यहाँ पे मोची हुआ करते थे, कॉबलर। कबीर यहाँ पे जुलाहा हुआ करते थे, ठीक है, बुनकर हुआ करते थे, सेन बार्बर हुआ करते थे, सदाना बुचर हुआ करते थे, ठीक है। यहाँ पे सो अलग अलग कास्ट से सभी को यहाँ पे पनाह इनके द्वारा दिया गया था। सो नोट्स आपको बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगे, नीचे डिटेल्स गिवन है कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर आप ये नोट्स चाहते हैं तो। तो नाथपंथी जो आंदोलन यहाँ पे मूवमेंट चला था, सो इन्होंने भी यहाँ पे कास्ट सिस्टम को चैलेंज किया और यहाँ पे ब्राह्मण्स की जो सुपर यहाँ पे सुपीरियरिटी जो थी यहाँ पे इस चीज़ को भी चैलेंज किया था और यहाँ पे ये भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुए थे यहाँ पे। सो लोगों में अब यहाँ पे ये जो ज़्यादा यहाँ पे ये सेटिस्फाई नहीं होते थे यहाँ पे रिलीजन को लेके, जो भी मेनली यहाँ पे जो मेनली यहाँ पे जोर देते थे सेरेमनीज़ के ऊपर या फॉर्म्स के ऊपर, वो यहाँ पे अब इस प्रकार का यहाँ पे रिलीजन चाहते थे जो कि यहाँ पे उनके जो रीजंस हैं, उनके जो इमोशंस हैं, उनको सेटिस्फाई कर सके। तो इस प्रकार का वो रिलीजन चाहते थे। अब जैसे हम देख रहे हैं कि बहुत सारे यहाँ पे जैसे पहले हिंदुइज्म में यहाँ पे बहुत कुछ देखने को मिला, अब जैसे हमने एंशिएंट में भी देखा, उसके बाद यहाँ पे जैनिज़्म, बुद्धिज़्म, ठीक है, फिर यहाँ पे मुस्लिम्स, यहाँ पे बहुत यहाँ पे बदलाव धीरे धीरे देखने को मिल रहे हैं। अब जैसे आगे जाके यहाँ पे और भी जैसे समय के अनुसार आएंगे, जैसे कबीर जो हो गए यहाँ पे, गुरु नानक देव जी हो गए, सो इनके द्वारा यहाँ पे बहुत सारी बातें यहाँ पे कही जाएंगी कि आप यहाँ पे गृहस्थ जीवन को अपनाते हुए भी यहाँ पे मोक्ष की प्राप्ति कर सकती हैं, कि किस प्रकार से आप दोनों को बैलेंस कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सारी बातें यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई थी, वो भी हम देख लेते हैं यहाँ पे टीचिंग्स के बारे में इनके। सो मोस्ट क्रिटिकल यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग सोशल ऑर्डर है और यहाँ पे जो दलील यहाँ पे इनके द्वारा जो दी गई थी यहाँ पे हिंदू मुस्लिम की यूनिटी के ऊपर यहाँ पे, तो ये यहाँ पे जो नेम है यहाँ पे कबीर जी और नानक जी, सो इनके द्वारा यहाँ पे ये मेनली फोकस किया गया था। अब कबीर जी के बारे में अगर हम देखें तो इनके द्वारा स्ट्रॉन्गली यहाँ पे अपोज किया गया था, निंदा की गई थी मूर्ति पूजा के ऊपर, तीर्थ यात्राओं के ऊपर यहाँ पे, या जो शाही शाही नहीं बोलेंगे यहाँ पे, जो पवित्र स्नान होता है यहाँ पे इस चीज़ को लेके, या जो फॉर्म ऑफ वर्शिप हो गया या नमाज, ठीक है, इन सभी को यहाँ पे इनके द्वारा निंदा की गई थी यहाँ पे इनके द्वारा। सो यहाँ पे ये जो फैमिलियर थे योगिक प्रैक्टिसेस से यहाँ पे, सो ना तो यहाँ पे ये संन्यास को यहाँ पे कंसीडर करते थे, ना ही ये जो बुक की नॉलेज है इस चीज़ को यहाँ पे अहमियत देते थे कि अगर सच्चे ज्ञान की प्राप्ति करनी है तो इन चीज़ों से यहाँ पे नहीं हो सकती। यहाँ पे ये बातें यहाँ पे कबीर जी के द्वारा बोली गई थी और यहाँ पे कास्ट सिस्टम की भी इनके द्वारा निंदा की गई थी। यहाँ पे अनटचेबिलिटी की जो प्रैक्टिसेस हैं और यहाँ पे इनके द्वारा मेनली यूनिटी ऑफ मैन इनके ऊपर यहाँ पे मेनली फोकस इनके द्वारा किया जाता था। सो इनकी यहाँ पे जो सिंपथी थी, सिंपथी यहाँ पे जो थी यहाँ पे मेनली पुअर के साथ, क्योंकि यहाँ पे खुद को भी उनके साथ यहाँ पे जोड़ते थे और यहाँ पे उसी से यहाँ पे ये बिलोंग करते थे यहाँ पे। सो इसलिए बहुत ज़्यादा यहाँ पे हमदर्दी यहाँ पे थी। तो यहाँ पे ये सोशल रिफॉर्मर नहीं थे, यहाँ पे कोई समाज सुधारक नहीं थे, लेकिन यहाँ पे ये जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे फोकस दे के चलते थे वो थे कि यहाँ पे कि इंडिविजुअल में किस प्रकार से सुधार लाया जा सकता है, कि उन्हें यहाँ पे एक अच्छा गुरु यहाँ पे मिल सके, अच्छा टीचर मिल सके जो उसे यहाँ पे एक सही गाइड यहाँ पे कर सके। अगर तो उन्हें वो एक सही मार्ग दिखा देता है तो लाइफ में यहाँ पे इससे बड़ा कोई समाज सुधार नहीं हो सकता। तो यहाँ पे ये बातें इनके द्वारा बोली गई थी। क्लियर है? सो, उसके बाद यहाँ पे गुरु नानक देव जी के द्वारा भी यहाँ पे बहुत सारी बातें कही गई थी यहाँ पे। सो, इनकी जो टी, टीचिंग्स थी यहाँ पे सिख रिलीजन यहाँ पे जिससे ड्राइव हुआ था यहाँ पे। सो, खत्री फैमिलीज में यहाँ पे इनका जन्म हुआ था यहाँ पे, जो तलवंडी साहब यहाँ पे जो विलेज है यहाँ पे। सो आज के समय में ननकाना साहब में देखने को मिलेगा। सो रिवर रावी के किनारे के ऊपर 1469 में। सो, यहाँ पे इनके द्वारा सो, इन्होंने यहाँ पे जो रहस्य रहस्यवादी जो मन के यहाँ पे चिंतन जो इस चीज़ को यहाँ पे मेनली दर्शाया और मेनली जो साधु संत होते थे उनकी कंपनी को ये बहुत ज़्यादा इंजॉय करते थे। सो, इनके द्वारा यहाँ पे बहुत सारे जो भजन यहाँ पे हिम्स जो कंपोज किए गए थे और गाए जाते थे यहाँ पे। सो मेनली जो मर्दाना यहाँ पे इनके जो इनके डिसाइपल थे। सो इनके साथ यहाँ पे गाया करते थे यहाँ पे, और इनके द्वारा ऑल ओवर द इंडिया यहाँ पे टूर यहाँ पे निकाले गए। श्रीलंका हो गया यहाँ पे साउथ में, मक्का मदीना वेस्ट में यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे सभी जगह इनके द्वारा यहाँ पे गए थे। यहाँ पे अपनी टीचिंग्स का यहाँ पे इनके द्वारा विस्तार यहाँ पे स्प्रेड किया गया था। और एट लास्ट यहाँ पे 1538 में यहाँ पे इनकी मृत्यु हो गई थी। सो कबीर की तरह ही नानक जी ने भी यहाँ पे मेनली एक गॉड के ऊपर यहाँ पे जोर दिया। सो इनके द्वारा यहाँ पे मेनली जोर दिया जाता था यहाँ पे प्योरिटी ऑफ द करेक्टर, यहाँ पे अच्छा आचरण होना चाहिए, यही पहली कंडीशन है यहाँ पे गॉड को अप्रोच करने की, और यहाँ पे गुरु की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पे। सो ये बातें यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई थी। सो कबीर की तरह ही यहाँ पे इन्होंने भी आइडल वर्शिप, मूर्ति पूजा हो गया, तीर्थ यात्राएं होगी, या जो फॉर्मल ऑब्जर्वेंसेज होती है यहाँ पे, जो अलग अलग यहाँ पे जो फेथ होते हैं, इस चीज़ की यहाँ पे इनके द्वारा निंदा की गई थी। इन्होंने एक मिडल पाथ यहाँ पे चुनने के लिए बोला था कि यहाँ पे जो स्पिरिचुअल लाइफ होती है और यहाँ पे जो हाउस होल्ड, यहाँ पे जो घरेलू यहाँ पे गृहस्थ जो जीवन होता है, इन दोनों के बीच में एक मिडल रास्ता यहाँ पे बताया था कि दोनों को यहाँ पे फॉलो करते हुए आप यहाँ पे मुक्ति को यहाँ पे पा सकते हैं। सो यहाँ पे जो आइडियाज़ नानक यहाँ पे एक, एक नए धर्म को यहाँ पे जन्म दिया, सिखिज़्म यहाँ पे। सो, लेकिन दूसरी तरफ जो कबीर के यहाँ पे जो फॉलोअर्स हैं यहाँ पे, वो सिर्फ एक सेक्ट तक ही यहाँ पे सीमित रहा, मतलब कि एक पंथ तक ही सीमित रहा, ये कोई अलग से यहाँ पे एक रिलीजन नहीं बना था। सो, यहाँ पे जो रिलीजियस आइडिया और पॉलिसीज़ यहाँ पे जो अकबर के यहाँ पे देखने को मिलेंगी, इनमें से यहाँ पे जो दोनों यहाँ पे एक ग्रेट यहाँ पे संत जो थे यहाँ पे, इनकी जो शिक्षाएं थी यहाँ पे, इनको भी यहाँ पे इन्होंने इनके जो धार्मिक विचार और जो नीतियाँ थी इसमें शामिल किया गया यहाँ पे। क्लियर है? सो आई होप आपको पार्ट नंबर वन समझ में आया होगा। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना, अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.